हैलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद है कि पिल्कुल ठीक ठाक होंगे फ्रेंड्स हाज है कि हमें चीनी घानी चाहिए की गुड़ देखिए आप गुड़ का भी इस्तमाल कर सकते हैं और आप चीनी कभी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन कितना कितना करना है वो मैं आज आपको बताऊंगी और इन दोनों के बारे में अच्छी तरह से खुल कर बात करेंगे तो फ्रेंड्स ऐसा है कि कहा जाता है ना कि चीनी सिहत के लिए बिल्कुल भी फायदे मन नहीं है इसे खाने से हमारे शिरी को कई नुकसान जहिलने बढ़ते हैं तो फिर इनसान क्या करें फिर हमारे दिमाग में आता है दूसरा ऑप्शन गुड़ गुड़ कई लोग चीनी क को टकर दे सकता है देखिए चीनी और गुड़ दोनों में ही कुछ कमियां और कुछ खूबियां होती है गुड़ चीनी की जगा नहीं ले सकता गुड़ और चीनी को हम अलग अलग चीजों में इस्तमाल करते हैं आप जानते ही है चीनी को तो हम सर्दी गर्मी बरसात कभी भी इस्तमाल करते हैं लेकिन गुड को ज्यादातर हम सर्दियों में ही इस्तमाल करते हैं या खाते हैं क्योंकि इसकी तासिर होती है गर्म, गर्मियों में हम इसे नहीं ज्यादा खा सकते हैं, सर्दियों में चाय भी बनाकर इसकी पी लेते हैं, तिल की गचा को, मुंगफली क गचा को गोंद के लड़ू हो और भी कई डिशिज में हम इसका इस्तमाल करते हैं और जो चीनी है उसको हम अगर कॉफी बनानी हो तो चीनी डालकर ही कॉफी बनाएंगे ना गुड़ तो हम डालनी सकते शिरीखंड बनाना है तब भी हम चीनी को डालकर ही शिरीखंड बनाएं बस फर्क ये है कि दोनों की प्रोसेसिंग अलग है इसमें कोई शक की बात नहीं कि गुड़ फायदे चीनी से गुड़ में फायदे जादा है चीनी की बज़ाए गुड़ पूरी तरह से एक नैचरल फूड आइटम है जबकि चीनी में ब्लीचिंग प्रोसेस की जो वज़ा स केमिकल आ जाते हैं रिफाइंड चीनी को बनाने के लिए केमिकल्स का ही इस्तमाल किया जाता है गुड़ में ऐसा कुछ नहीं होता और ये कई बिमारियों में भी हमारे फायदा करता है गुड़ देखिए अनीमिया की जो पेशन्ट होते हैं जिसमें खून की कमी होती है जि जिंक हो गया और भी कई इसमें पोशक तैत्व हैं गुड़ बहुत ही धीरे धीरे हमारे अंदर मतलब की शिरीर में अब्जॉर्ब होने वाला होता है जो हमारे ब्लड शुगर के लेवल को बैलन्स रखता है बलकि जो चीनी है तेजी से अब्जॉर्ब हो जाती है और गु गई हो यह सांस जैसी संबंदित और भी कई प्रॉब्लम अस्थमा में भी यह काफी फायदा करता है अगर आप गुड़ खा रहे हैं तो नो डाउट कोई प्रॉब्लम नहीं है फायदे ही फायदे हैं लेकिन चीनी अगर आप खा रहे हैं तो बहुत कम खाईए ना मात्र ख टॉक्सिंज जो बाहर निकलने और भोजन को पचाने में मदद करता है बहुत चीनी और गुर्ड दोनों ही शरीर में कैलरी को बढ़ाते हैं लेकिन अगर हम दोनों में से किसी एक को चुनेना तो फ्रेंड्स हम गुर्ड को ही चुनना पसंद करेंगे क्योंकि इसके फायदे बहुत हैं तो मैं एक बात और बता दूँ डायपटीज कि जो मितलब जिने शुगर है डायपटीज है वो मीठा तो बिल्कुल भी ना खाएं अब उनको यह होगा कि भी चीनी खाएं ना खाएं तो गुर्ड खा लें तो दोनों में ही शुगर होती है हाँ यह है कि इनसान क कई बार मीठा खाने का तो चीनी की बिज़ए अगर चोटा सा टुकड़ा कई बार मन कर जाता है तो गुर्ड खा सकता है इनसान लेकिन चीनी नहीं तो शुगर के पेशंट इन दोनों को ही वाइड करें दोनों ही दोनों में ही मीठा काफी होता है तो मेरे हिसाब से मैं आपको बता दूँ कि जो गुर्ड है वो ज्यादा फायदेमंद है चीनी से तो गुर्ड का सेवन आप अराम से कर सकते हैं इसके वेंजन बनाकर खा सकते हैं तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलती हूँ एक और नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए